भारत हमारी मा है, माता का रूप प्यारा करना इसी की रक्षा करता बेह हमारा जितनी माननेता माया पती की है, जितनी माननेता नाराइन की है, उतनी ही माननेता नाराइनी की है अगर माया पती पूरे जगत को रचते है, तो माया पूरे जगत को नचाती है वो श्त्री है पुरातन से लेकर अब तक देखिए, पुरातन में अगर देखें, तो शिव के उपर अगर इकार ना हो, अगर शिव के उपर इकार इमात्री का सक्ति ना जुड़ी हो, तो शिव मास्त्र शवर बन कर रह जाएगा, उसको कोई शिव नहीं कहेगा, जब तक शक्ति है, तब त तक ही शिव है, छोटे थे हम, कोई महमान आता था, तो आचल में छिप जाते थे, आचल से मा आशु पोच देते थी, और आख में कभी कोई चोट लगी, तो ऐसे फूख छोड के आख पे लगाती थी, कभी डॉक्तर के पास ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती थी, आख ठीक सर्ब मंगल मांगल्ले, सिवे सर्वाथ साधिके, सरन्ने त्रम्ब के गउरी, नारायनी नमोस्तोते जयन्ती मंगला काली, भद्र काली कपालनी, दुर्गाच हमा सिवाधात्रे, स्वाहा स्वधान मोस्तोते नारी तू नारायनी यहाँ पर विराजमान समस्त मात्रशक्ति को, हमरे त्यारी बेटियों को, भारत की आधार भूता मात्रशक्ति को मैं सादर प्रणाम करती हूँ, नमन करती हूँ जैसा कि इसका नाम है नारी सक्ति संगम और संगम में महारथी से लेकर फकीरी तक या फकीर से लेकर महारथी तक सब एक ही घाट पे आते हैं संगम का आर्थ होता है मिलना जहां तीन नदिया मिलती हूँ या तीन तरह की विचारधारा मिलती हूँ वो संगम होता है और इस संगम का उद्देश है नारी कल, आज और कल इसलिए ये संगम है पुरातन काल की नारी, प्राचीन काल की नारी मद्ध काल की नारी और आज की नारी हमारे इस पूरे कारिकरम में विराजमान जो मंच की सोभा बढ़ा रही हमारी पूझे आदर्निया श्रीमती मनुसर्मा कटारिया जी प्रुभेसर डाक्टर रजनी मलोत्रा रिंग्रा जी जिनोंने प्राता की चर्चा में भाग लिया ऐसी संपुण मात्रशक्ती हमारी आदर्निय भारत के विकास में महिलाओं की भूमिका के विशे में आद्यो पांत अपना विशे रखने वाली आदर्निया श्रीमती रेनु पाठग जी हमारे आदर्निय दिनेश जी भाईसाव, हमारी प्रचारक महदे, हमारी भाईसाव ओम जी रूपक भाईया और उपस्थित सभी मात्रशक्ती मेरे लिए यहाँ से लेकर और उपर की लाष्ट स्रंकला में बैठी हुई मात्रशक्ती समान है और सब में समान शमता है ये भी पता है अभी अभी समय गया है हमने दुर्गा पूजा की कंजकें जिमाई अभी अभी समय गया है कि हमने अपने घरों में मा भगवती, अस्टभुजी, दुर्गा भगवती की आराधना की नौ दिवसी हमने उपासना अराधना की अब मैं आपसे प्राता की चर्चा से लेकर अब तक आपने ध्यानपुर्वक सुना है तो आपसे मैं एक प्रश्ण पूछना चाहती हूँ उसके बाद मैं पांस मिनिट सिर्फ अपना विशे रखूंगी अब ही एक बचकर पचास मिनिट हो रहा है मैं एक बचकर अठावन मिनट पर माइक से हट जाओंगी एक बात पूछूंगी यहां पर कौन-कौन भारती है बैठा है जरा हाथ खड़े करके मुझे बताईए पक्की बात है कोई विदेशी तो नहीं है तो सब बोलेंगे भारत माताखी इतनी जोर से नहीं जितनी जोर से जब मैं आई थी तब आवाज आ रही थे उतनी जोर से जितनी जोर से जब आपको अपने किसी प्रिय को विपत्ती में पुकारने का मन करता है उतनी जोर से उतनी जोर से जब आपको कुछ excitement, कुछ ऐसा दिखाना होता है अपने बच्चे को, तब आप उकारते हो नाम लेकर, उतनी जोर से भारत माता की, अभी आधा जो से, आधेकादशी नहीं है, मुझे पता है, कल खूब खीर खाईए सबने, सरत्पुर्णिमा मनाईए न, अब ग्रहन लग गया, तो क्या खीर थोड़ी ना छोड़ेंगे, तो दोनों हाथ खड़े करके बोलेंगे, भारत माता की, भारत माता की, चंद्रमा में अगर ग्रहन भी लग जाए, तो भी वो अपनी चांदनी नहीं छोड़ता, इसलिए हमारी मात्रशक्ती में कहीं कोई ग्रहन न लग जाए, इसलिए अपनी उर्जा को पहचानने के लिए, ऐसे आयोजन होने चाहिए, मैं नमन करती हूँ, इस पूरी आयोजन को जग जोड दिया था, हमारा भारत हमारी मा है, ऐसी मा भारती, ये जब भारत मा की छबी आप सामने रखके पुस पर्चन करते हो ना, ये किसी और की छबी नहीं है, ये आपकी छबी है, जिस भगवती अस्तभुजी दुर्गा का आवाहन बेवता करते हैं, ये किसी और की छबी नहीं है माताओं ये आपकी छबी है आप अपनी छबता अपनी ताकत को पहचानो सारे निर्णे घर के पुरुष लेंगे ऐसा अब नहीं चलेगा क्योंकि पुरुष के निर्णे में भी समाधान देने वाली इस्त्री हुआ करती है ये आपकी छबी है कोई कह देगा कि वो नेता बड़ा अच्छा है वो बहुत अच्छा काम कर रहा है उसका ये पहचान है वो हमारा रिस्तेदार लगता है तो उसी को जाकर अपनी उंगली से ओट कराना ये अब निर्णे ये अब मानने का समय नहीं है बस ये ही मात्रशक्ती संगम है कि आपको भी मुखर होकर अपना चैन अपना चुनाओ करना होगा आपको करना होगा आपको जागना होगा और आपमें वो शम्ता है आपको बताओ कि भगवान के बाद अगर धरती पर मैंने किसी को देखा है तो वो मा है उसके होटों पे कभी बद्दुआ नहीं होते एक मा है जो कभी खफा नहीं होते हो सकता है बद्दुआ सब्द उर्दु सब्द है पर क्या फर्क पड़ता है हम तो सभी भासाओं के संगम में रहने वाले लोग है हमारे भारत में सभी भासाओं सभी बोली सभी का खानपान सभी की वस्त्र वेश वूसा गणवे सब का स्वागत है यही तो संगम है यहाँ पर संग अच्छद्धम संगदध्धम समो मनांसि जानिताम देवा भागे यथा पूर्वे संगाना नाम उपास्ते के गीत गाए जाते हैं माताओं को कौन पुछेगा चंद्रमा तभी प्रिय लगता है जब अपनी संपूर्ण कलाओं के साथ युप्त रहता है योगे स्वर श्री कृष्ण सायद कौन जानता अगर श्री राधा का नाम उनके साथ ना जुड़ा होता वो अहलादिनी शक्ती जो ब्रह्म को भी आनंदित करती है वो अहलादिनी शक्ती जितनी माननता माया पती की है जितनी मान्यता नाराइन की है उतनी ही मान्यता नाराइनी की है अगर माया पती पूरे जगत को रचते हैं तो माया पूरे जगत को नचाती है वो श्त्री है मैंने पढ़ा था बहुत पहले एक कविता कि सिंग से बाहें मिलाकर खेल सकता है वज्वता आयुद पुरुष जो जेल सकता है रूप सी नारी के सामने लाचार हो जाता असहाय हो जाता इसका अर्थ जानती हो क्या है इसका अर्थ उसका उसकी उसकी लाचारी नहीं है इसका अर्थ स्रजन है जहां से प्रारंभ हुआ है ना जब माया पती ने इस ब्रह्मांड में ब्रह्मा ने वो क्रती बनाई जिसका नाम है नारी तो ब्रह्मा भी मोहित हो गए कहने लगे यह क्या है यहां तक कि जब भगवान नारायन मोहिनी के रूप में आए तो भगवान दिवाद देव महादेव सिव भी मोहित हो गए ये क्या है ऐसी वो बिमोहित करने वाली सक्ति वो तुम सामर्थो लेकिन जब कुठारा घात वज्रा घात होने लगा राक्षते और आशुरी सक्तियों का बोलवाला हो गया तब देवताओं ने आवहन किया तो वो मात्र शक्ति वो भगवती भवानी दुर्गा बनकर आपकन लेकर अब तक देखिये पुरातन में अगर गषं तो शिव के ऊपर अगर इकार ना हो अगर शिव के ऊपर इकार इमात्र का सक्ति ना जुड़ी हो तो शिव मnea स्वर बनकर रह जाएगा ुसको कोई शिव नहीं कहेगा जव तक है तबतक ही शिव है सिताराम कहते हैं हम, रादेशाम कहते हैं हम, गौरी शंकर कहते हैं हम, और यहां तक पूरे महाभारत काल में यदी सबसे बड़ा वीर, कोई, कोई बजड जैसा वीर जो था, जो महारती था उसको भी हमारी सनातन परंपरा में गंगा फुत्र भेश्म कहकर पुकारा जाता है यह हमारा अस्चित्त है कुंती नंदन कौंते कहा गया कुंती नंदन को और ब्रज के जो राजा है जो हम सब के इस्ट है उनको देव की नंदन और यसोदा नंदन कहकर पुका नाराइन को प्राप्त करने वाला पुत्र अगर जन्म सकती है, कौन थी वो, वो कयाधू माता थी, वो हिरन निकस्चिप के पत्नी, जो कहता था मेरे सिवा और कोई पूजनिय नहीं है, हिरन निकस्चिप के पत्नी, कयाधू ने हिरन निकस्चिप के आहां, राक्षसों के आह सक्त है पती पालग है ये बात सक्त है पिता पालता है परनतों मां तो गड़ती है ओधार भूता है वो प्रचन करने वाली है हे नारी तुम मनस्टा की तकसाल हो तुम जैसी चाहो ऐसी संथानें गड़ सकती वह इस इस नात मात्रशक्ती संगम, नारी सक्ती संगम की आवश्च्टा पड़ी है, कि तुम चाहो, जैसी चाहो ऐसी संताने गड़ सकती हो, वीर, बहादुर, कहते हैं वीर संतान से कोख खाली नहीं, कौन सी सकती है जो कि पाली नहीं, नारियां सादगी साध पाएं अगर सौरी सि बदल सकता, कोई नहीं आपको जुका सकता, बस अपनी गरिमा को बनाए रखना, हम सवदेसी कहलाते हैं आज मैं एक बात कहूँगी इस बात को के वले स्मरन रखना, कि हम सवदेसी कहलाते हैं, कहां गई हमारी सवदेसी वेस्फूसा, आज थाडियों में सजी हुई, पर्यावरन को लेकर आप यहां आई हो, नाम जो रक्षा करता है उसका नाम है प्रकृति, जो गोध लेता है उसका नाम है प्रकृति, जो जीवन को स्रजित करता है बचाता है उसका नाम है प्रकृति, और वो तुम हो, मा, तुम सूरज की अरुनिमा हो, तुम सूरज की ब नाम लेकर भुजाएं फड़कने लगती हैं उन बजरंग बली को भी भारत में अंजने कहकर पुकारा जाता है अंजनी नंदन कहकर पुकारा जाता है इसलिए अपनी गरिमा के गीत मदभूलिये, अपनी बेटियों की मित्र बन जाईए, क्योंकि अगर आज अपनी बेटियों की मित्र नहीं बनी तो बात बनने वाली नहीं है बात बनने वाली नहीं है हाँ आपकी बेटियां भ्रमित हो जाएंगे टीनेजर्स बेटियां कहां जा रही है कहां जा रहा है उनका चिंतन कहां जारे अब कहते वेशबुसा की बात मैं नहीं करूँगे कुछ भी पहनो अभी का उदारन बता रही हूँ भाई साव अभी यहाँ पर बहुत ही सुन्दर रोहिनी में जापानी पार्क में राम लीला का आयोजन किया गया था और बहुत सुन्दर रामन दहन का दैसहरे का आयोजन था, उस आयोजन में मैं भी आमंत्रित थी, जब मैं वहाँ पहुची तो वहाँ बहुत सारे लोग बैठे थे, सब आये हुए थे, एक छोटा सा उधारन है पर बहुत मारमिक है, एक महिला, एक मात्रशक्ती वहाँ बैठी थी, उसकी ड्रेस, उसकी पोशाक बिलकुल मॉडर्न थी, उसके पास एक दो साल की बच्ची थी, देर तक रावन दहन में दो ढ़ाई घंटे का समय, जो लीला में लगा, उसमें बैठने के कारण उस बच्ची को ठंड लगने लगी, जो उसकी गोद में थी, वो थर-थर काप रही थी, वो थर-थर काप रही थी, मैंन मान आता था, तो आचल में छिप जाते थे, आचल से मा आशु पोच देते थी, और आँख में कभी कोई चोट लगी, तो ऐसे फूख छोड के आँख पे लगाती थी, कभी डॉक्तर के पास ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती थी, आँख ठीक हो जाती थी, वो मा थी, गर पुत्री गरम भगोने को पकड़ना हो तो अपने आचल से पकड़ लेती थी, आचल गायब हो गए, हमारी शंगार की चीज़े गायब हो गए, अभी हम यह नहीं पहचान सकते कि कौन पुत्रवधू है और कौन पुत्री है, कहते हैं पुत्री और पुत्रवधू में क्या ुत्रवधू अब बताती हूं, पुत्री घर की मिठाई है, जो कभी-कभी अच्छी लगती है, लेकिन पुत्रवधू घर में नमक जैसी है, जिसके विना घर में भोजन नहीं बन सकता, यह अंतर है, पुत्री दूसरे घर का कुल दीपक जन्म देती है और पुत्रवधू अपने घर के कुल दीपक को जन्म देती है, इसलिए पुत्र वधू, पुत्री से कहीं बढ़कर है, तुलना मत कीजिए, कहीं बढ़कर है, इसी तरह हमारी बेटियां, बेटों के बराबर खड़ी हो जाए, उनके जैसे वेशुसा, उनके जैसे पोसाग पहलने, तो बेटे ब बनेगी, अरे बेटी में जो ताकत है, बेटे में कहा, ओसकी बुंसी होती है, बेटी हैं बेटियां रौसन करेगा बेटा बस एक ही कुल को दो दो कुलों की लाज संजोती हैं बेटियां दो दो कि अगर हीरे हैं बेटे तो सच्ची सुच्ची मोती हैं बेटियां तो अब क्यू भेडभाओ कि हमारे घर में बेटी आई तो मुधास हो गया और बेटा आया तो क्या बोले आपके घर में, बोलो ना जल्दी दो, नोट निकलने ही वाले थे गड़ी से ने ने, क्या हुआ, बोले आपके घर में भगवती आई है, इतना कहते ही वो गड़ी जो नोटों की थी, अंदर चली गई, मिठाई के डबे बंध हो गए, बुवा जी मू फेर कर चली फुफा जी गायव, दीदी जी जा गायव, यह क्या है, यह कौन सिसंस करती है, हम कहते है, यत्र नार्यस्त पुद्जनते रमंते तत्र देवता, तो अपनी घर की आई हुई लक्षमी की पूजा क्यों नहीं की, खुश होकर उसका स्वागत क्यों नहीं क्या, लोग पहल कर अच्छा लग रहा है, परन्तु काफी कुछ बदलाव, अभी भी करने की जरूरत है, अगर नहीं करोगी, तो आज किसी कोने में हुई हिगटना, कल हर कोने में साक्षी नजर आएगी, और कोई चाकु भौब कर चला जाएगा, अगर नहीं समले तो, तुम अधूरे नहीं, कोई अपना कहने वाला मिले, मैं मुस्तुराओं तो कोई तारीफ करे, अरे तुम ही करो ना तारीफ ताकि वो बाहर ना डूने तारीफ करने वाला, अपनी उगती हुई क्यारी में, जो तुलसी का पोधा है, उसे नागभणी, मत बनने दो, जितनी जरूरत बेटियों को है उतनी ही सहेज़ने की जरूरत बेटों को है, बेटी देर से आती है, तो घड़ी देखती हो, कहां थी, महतरमा, कहां थी, साहिवा तब स्रंगार करना, नाखुनों पर इतनी छड़ियां पड़ती थी, कि दुबारा कभी नेल पहिंट की तरफ देखने का मन नहीं करता था, स्रंगार करने की भी एक उम्र होती है, तो क्यों बच्चियों के लिए मेक अप खरीबती हो, क्यूं? आप बच्चियों को जैसी हैं वैसी रहने दो, अरे तलवारे चलाना सिखाओ ना, उन्हें सिखाओ ना, के जुडो, कराटे, ताइकॉंडो, उन्हें सिखाओ ना, सिखर पर चगना, सिखाओ ना, उन्हें बीप सिखा बनाओ ना, अरे नाम तो दिये का होता है, पर जलती हमेशा बाती है, तिल-तिल कर जान लेना, सब कहते ह जल रहा है दिया जल रहा है आज तक किसी ने दिये को जलते देखा जलती हमेशा बाती है इसलिए बाती की तरह जलनी वाली मात्रशक्ती अप रौसनी भी खोरो रौसन कर दो हमारे चघत को तो बात बन जाएगी मैं आपके लिए कुछ पंग्तियां कहके अपनी वाणी को भर कि पाउरुस पर ललकार लगाकर सबसे आगे बढ़ी बेटियां हिमाद्री के हिम सिखर पर सबसे उची चड़ी बेटियां पाउरुस पर ललकार लगाकर सबसे आगे बढ़ी बेटियां माता बहन पत्नी बेटी ये सब धर्म निभा करके सन सतावन के बलिदानों में सबसे प जो न्याय करती हैं, वो और जो पढ़ाती हैं, वो पूरी तनमेता से पढ़ाएं और जो पालती हैं, वो पालने में कहीं कोई कोई कॉर कसर ना छोड़ें, हर बच्चे को हनुमान चालिसा याद हो, तभी हम खुझ को भारतिय और भारतिय हैं, न सच्छिध कारी हुग्ए, त इच्छा हो या अर्फ जगत हो, या सेवाये हो सरकारी, पुर्शों के समान तुम भी हो हर पद की सची अधिकारी, तुम्हे नए प्रतिमान स्रजन के अपने हाथों गढ़ना है, अया समे उठो तुम नारी, युग परिवर्तन करना है, इनी सब्दों के साथ मैं अपनी पूरूषों में मात्रों शक्ती का भाहु जागता है तो पूरुस देवता बन जाते है और जब इस त्रि में पाउरुस जाता है तो इस्त्री जाती है साधर जैश्य 54 अधि चुल कर